Hello guys, welcome to my channel. आप देख रहे हैं how to fix tech. दोस्तों, इस वीडियो में आपको बताने वाला हूँ, अगर आपका कीबोर्ड काम नहीं कर रहा तो इस वीडियो में आपको बताने वाला हूँ कैसे आपने फिक्स करना है इस इशू को। तो सबसे पहले दोस्तों मैं आपको बेसिक स्टेप्स बता देता हूँ जो आपने खुद से ट्राई करने हैं। तो अगर आप कंप्यूटर यूज कर रहे होंगे दोस्तों तो आपने उसका स्लॉट यहाँ पर चेंज करना है। जिस स्लॉट में आपने कीबोर्ड लगा रखा होगा उसको आप स्लॉट चेंज कर सकते हैं। अगर आपने ये सब ट्राई करके देख लिए तो फिर आपको ये स्टेप्स फॉलो करने हैं। तो इस वीडियो में दोस्तों मैं आपको थ्री मेथड्स बताने वाला हूँ जो वर्किंग मेथड्स है एंड ये आपकी जो प्रॉब्लम है सॉल्व कर देगी। तो आइए स्टार्ट करते हैं हम सबसे पहले। उसके लिए दोस्तों आपको यहाँ पर जाना है स्टार्ट मेन्यू पे। सबसे बेसिक स्टेप्स बता रहा हूँ मैं आपको। यहाँ पे सेटिंग का ऑप्शन है, यहाँ पर जाना आपको। उसके बाद आप यहाँ इस तरीके से ऑप्शंस खुलेंगे आपके पास। तो आपको यहाँ पर ये अपडेट में जाना है, अपडेट एंड सिक्योरिटी में। अब यहाँ सब लेफ्ट साइड में आप देख सकते हैं ये ट्रबल शूट का ऑप्शन है, यहाँ पर इस पर क्लिक करना है। उसके बाद ये एडिशनल ट्रबल शूटर पर जाना आपको। अब यहाँ से दोस्तों हमने कीबोर्ड चूज करना है, ये देख सकते हैं आप। अगर आपके सिस्टम में सॉफ्टवेयर प्रॉब्लम होगी तो ये यहीं से रिजॉल्व हो जाएगी। रन द ट्रबल शूटर करना आपको, और जो भी प्रॉब्लम होगी आपको नेक्स्ट नेक्स्ट कर देना और उसके बाद आपको क्लोज कर देना है और एक बार आपको अपना सिस्टम रीस्टार्ट कर लेना है। ये भी काफ़ी पावरफुल मेथड है दोस्तों, run the trouble shooter. Windows के अंदर ही ऑटोमेटिक यहाँ पर दिया रहता है, जिसकी मदद से आप इस इशू को फिक्स कर सकते हैं कीबोर्ड से रिलेटेड। अब मैं आपको दूसरा मेथड बताने जा रहा हूँ दोस्तों। अगर इस स्टेप को भी फॉलो करने के बाद आपका एरर सॉल्व नहीं होता, दूसरे मेथड में क्या करना, आपको यहीं पर जाना है। आपका कीबोर्ड काम नहीं कर रहा होगा तो आपको राइट क्लिक करना है यहाँ पर। उसके बाद आपको यहाँ पर डिवाइस मैनेजर में जाना है, ये देख सकते हैं ऑप्शन आप इस तरीके से। यहाँ पर अब आपको कीबोर्ड का ड्राइवर ढूंढना है, तो कीबोर्ड पर जाना हमने यहाँ पर ये वाला ऑप्शन, इसको एक्सपेंड करना साइड से, ये चूज कर लेना जो भी होगा आपके सिस्टम में। स्टैंडर्ड पी एस टू कीबोर्ड ये मेन रहता है यहाँ पर, इस पर राइट क्लिक करना है। सबसे पहले हमने अपडेट करना है इसको, सर्च ऑटोमेटिकली कर देना है यहाँ से। अगर ये वाला दिखाएगा दोस्तों ये the best driver for your device already install, तो इसको क्लोज कर देना हमने और यहीं पर जाना हमने बैक। उसके बाद आपको फिर से अपडेट पे जाना है एक बार। अब ये वाला चूज करना है हमने, अब browse my computer for drivers, उसके बाद ये देन ये वाला ऑप्शन आपको मिल जाएगा यहाँ पर। उसके बाद आपको नेक्स्ट कर देना है इसको। अब ये इंस्टॉल हो जाएगा ये वाला ड्राइवर जो सूटेबल ड्राइवर है आपके सिस्टम के लिए। उसके बाद आपको इसको क्लोज कर देना है।
उसके बाद दोस्तों ये रीस्टार्ट के लिए बोलेगा आपको एक बार, तो आपको एक बार रीस्टार्ट पे यस कर लेना है और अपना सिस्टम एक बार आपको रीस्टार्ट करना पड़ेगा, आपका इशू जो है सॉल्व हो जाएगा। फिलहाल मैं नो करता हूँ दोस्तों, आपको तीसरा मेथड भी मैं बता देता हूँ रीस्टार्ट करने से पहले। तो तीसरे मेथड के लिए क्या करना है दोस्तों, आपको आपको यहीं पर ही जाना है, यहाँ पर स्टार्ट मेन्यू में। उसके बाद सेटिंग में जाना है फिर से आपको। उसके बाद ये देखेंगे आप ईज ऑफ एक्सेस का ये ऑप्शन है। अब यहाँ से दोस्तों हमने कीबोर्ड पर जाना है नीचे की तरफ, ये ऑप्शन है, इस पर क्लिक करना है। अब यहाँ पर दोस्तों कीबोर्ड को क्लिक करने के बाद आपको ये ऑप्शन दिखेगा use your device without a physical keyboard, इसको ऑन कर देना हमने। अब इस तरीके से ऑप्शन आ, आ जाएगा आपके पास ही, तो आप यहाँ से अपना कीबोर्ड यूज़ कर पाएंगे। अब आपको नेक्स्ट स्टेप बताता हूँ क्या करना आपको इसी के ज़रिए। यहीं पर जाना आपको, इस पर राइट क्लिक करना दोस्तों, इस बार फिर से रन का ऑप्शन है, यहाँ पर रन करना है। अब यहाँ पर दोस्तों हमने रेजेडिट लिखना है, तो यहाँ से लिखना है आपको आर ई जी ई डी और आई और टी, रेजेडिट लिख लिया आपने, ओके करना आपको। यस के लिए ऑप्शन आएगा दोस्तों, यस करना आपको। अब इस तरीके से ये रजिस्ट्री की कमांड्स खुल जाएगी, तो उसको मिनिमाइज कर लेता हूँ मैं। तो इस तरीके से इंटरफेस दिखेगा दोस्तों आपको। आपने सबसे पहले एच की लोकल मशीन ये वाला एक्सपेंड करना है यहाँ से इस तरीके से। उसके बाद दोस्तों आपको यहाँ पर सिस्टम का ऑप्शन दिखेगा, उस पर जाना आपको, ये साइड से इसको एक्सपेंड करना है। क्लिक करने के बाद उसके बाद यहाँ पर करंट कंट्रोल पर जाना दोस्तों आपको, ये वाला जो ऑप्शन है करंट नहीं, ये वाला ऑप्शन है जो करंट कंट्रोल सेट, ये वाला ऑप्शन। उसके बाद इसको भी साइड से क्लिक करना आपको। उसके बाद आपको सर्विसेज का ऑप्शन दिखेगा नीचे, इस पर क्लिक करना आपको इस तरीके से, तो साइड से इसको भी एक्सपेंड कर देना है। अब यहाँ से दोस्तों आपको I eight zero four two P R T को ढूंढना है, तो उसको नीचे कर लेना हमने, आई के सीरीज में आना पड़ेगा आपको। यहाँ पर ये ऑप्शन दिख जाएगा दोस्तों आपको, ये आप देख सकते हैं I eight zero four two P R T, इस पर क्लिक करना आपको। अब यहाँ पर दोस्तों आपको इस तरीके से ऑप्शंस दिखेंगे राइट साइड में, तो हमने यहाँ पर स्टार्ट ऑप्शन है यहाँ पर, इस पर क्लिक करना हमने। आपको राइट क्लिक करना है या डबल क्लिक कर सकते हैं, मॉडिफाई करना आपको इस पर। इसकी जो वैल्यू है दोस्तों बाय डिफ़ॉल्ट आपके सिस्टम में जो भी होगी, मेरे सिस्टम में ये तीन है, तो आपको ये वन कर देनी है अगर आपके सिस्टम में जो भी होगी। वन करने के बाद आपको ओके कर देना है।
और उसके बाद आपको अपना सिस्टम एक बार रीस्टार्ट कर लेना। आपकी जो भी प्रॉब्लम होगी दोस्तों कीबोर्ड से रिलेटेड सॉफ्टवेयर प्रॉब्लम्स, आपकी प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। अगर आपका हार्डवेयर इशू है दोस्तों तो आपको अपना कीबोर्ड चेंज कराना पड़ेगा। और अगर आप लैपटॉप यूज कर रहे होंगे तो आपका अपना लैपटॉप का जो कीपैड होता है उसको चेंज करना पड़ सकता है आपको। तो उम्मीद है दोस्तों आपका इशू सॉल्व हो गया होगा इस वीडियो से। इसी तरह के कंटेंट देखने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं, इस वीडियो को आप लाइक कर सकते हैं। Thank you.